Hello everyone, welcome back to this channel. I am Diksha. So as we were doing ASEAN, so ASEAN का हमें अभी समझना है, we can say flag, right? तो फ्लैग हमें समझना है आसियान का। अगर हम आसियान के फ्लैग की बात करें तो उसका लोगो ये है, राइट? तो इस लोगो में बेसिकली हम क्या देखते हैं कि ये दस पैडी हैं, या हम कह सकते हैं कि जो धान की हमारी बालियाँ होती हैं ये वो हैं, और ये रिप्रेजेंट करती हैं साउथ ईस्टर्न नेशंस को जो कि आसियान के मेंबर हैं। और ये सब एक साथ जुड़े हुए हैं, जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो एक साथ जुड़े होने का मतलब है कि it is showing the friendship and solidarity of these ten nations. ये जो दस नेशन है इनके बीच की फ्रेंडशिप और सॉलिडेरिटी को ये शो कर रही हैं, राइट? तो stalks of paddy is there, और वी कैन से राइस की जो स्टॉल्क्स हैं वो आपको यहाँ पर दिख रही हैं, दस हैं। इसके अलावा ये जितनी भी कंट्रीज़ हैं ये सब एक ही वी कैन से कि बाउंड है यहाँ पर, राइट? ये they are all bound together, सबको एक साथ जोड़ा गया है यहाँ पर। और एक सर्कल आपको साइड में दिखता है, या हम कह सकते हैं आउटर साइड में एक सर्कल आपको दिखता है, और ये सर्कल आपका रिप्रेजेंट करता है या सिंबलाइज करता है unity of the ASEAN, ASEAN की एकता को सिंबलाइज करता है, right? So this is there. After this we can say कि हमें एक बार मैप देखना था, तो हम इस मैप को देख सकते हैं। ये हमारा मैप है आसियान का, या हम कह सकते हैं कि आसियान जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो सब यहाँ पर हैं, राइट? तो you can see here this is the south eastern part of, और we can say below China, China से नीचे वाला रीजन है, right? So this is there. Let us talk about the member countries of the ASEAN. तो आसियान की मेंबर कंट्रीज़ आपकी ये हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था। और अगर हमें मैप भी देखना है तो ब्रॉड व्यू हम यहाँ पर देख सकते हैं। This is your map south east nations का, साउथ ईस्ट एशिया का ये आपका मैप है। तो Brunei, Burma, Cambodia, Timor, then your Indonesia, Laos, मलाई, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, ये आपकी नेशन है जो कि थाईलैंड इसका आसियान का पार्ट है और या फिर आसियान के मेंबर हैं। अगर हम आसियान को देखें तो आसियान की आपको यहाँ पर आइडियोलॉजी भी समझ आएगी। What they are saying about और what they are looking for, they are looking for one vision, one identity, one community. Clear? तो ये यहाँ पर वन विजन मतलब अपनी अप्रोच बता रहे हैं कि हम सब एक साथ हैं, all we all are all together. और हम सब यहाँ पर क्या दिखा रहे हैं, जो ये दस नेशन है इनका एक ही विजन है, अपार्ट फ्रॉम दिस एक ही आइडेंटिटी है। आइडेंटिटी क्या है? आसियान, राइट? तो आसियान इनकी आइडेंटिटी है एंड वन कम्युनिटी, ये ह्यूमन बीइंग की तरह यहाँ पर अपने आप को ट्रीट कर रही हैं, राइट? तो एथनिक कॉम्पो, इनकी जो एथनिसिटी है वो भी काफ़ी मैच करती है। Apart from this we can say कि इनकी जो आइडेंटिटी है ये क्लेम कर रहे हैं कि we all are together. So all in all we can say कि they are want, they want to say that unity in diversity is there.
with them. After this, this is the trick, you can make your own trick, but यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इस तरीके से की आप कुछ ट्रिक्स बना सकते हैं जिससे कि आपको आसियान कंट्रीज़ याद हो जाएं, जैसे लव एंड पीस, क्लियर। तो वी आर आसियान, तो love and peace we are ASEAN. तो लव बेसिकली कहाँ से लिया गया है? मलेशिया से एल, लाओस से ओ, वियतनाम से वी, ब्रुनेई से ई, एंड देन थाईलैंड का एंड निकाला गया है। पीस में आप देख सकते हैं Philippines, Singapore, Myanmar, Cambodia and Indonesia. आप अपनी खुद की कोई ट्रिक्स बना सकते हैं जिनसे आपको इजीली लर्न होता हो। तो इस पूरे के पूरे चैप्टर में जो मेन, या इस पूरे सब, इस पूरे के पूरे टॉपिक में जो मेन चीज़ है वो आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं। ऑब्जेक्टिव्स पूछे जा सकते हैं आसियान में, और आपके फ्लैग के बारे में पूछा जा सकता है कि what is the significance of this circle और what is the significance of paddy, ये सब आपसे पूछा जा सकता है। After this it may, it can be asked that what do you mean by ASEAN way, ये भी काफ़ी ज़रूरी है। फ्री ट्रेड एरियाज़, या अगर हम 2003 का जो चेंजिंग एजेंडा था आसियान का उसके बारे में भी यहाँ पर पूछा जा सकता है, right. So with this our ASEAN is complete. We will be moving towards the rise of Chinese economy in our next video. अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम चाइनीज़ इकोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे डिटेल में कि उनकी स्ट्रेंथ क्या थी, क्या उस, उसको हम क्यों एक अल्टरनेटिव पावर सेंटर की तरह देखते हैं, या किस तरह की वहाँ पर गवर्नमेंट थी, क्या उसके कंसिक्वेंसेस थे, किस तरह की उन्होंने ट्रेड ट्रेड लाइंस को साइन किया था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ, वो सब चीज़ें हम उसमें पढ़ेंगे। And then the last topic of this chapter will be left, that is India China relations. तो जब जो कि हमें पता है कि हर चैप्टर में इस किताब में हम इंडिया का किसी ना किसी कंट्री के साथ या तो रिलेशन देख रहे हैं या फिर at the end of the chapter we use to look into the perspective of India, right. तो इंडिया का पर्सपेक्टिव हम आउटर नेशंस के लिए देख रहे हैं। तो this is what we are left with from this chapter. After this we will be completed with the chapter. Thank you so much for watching. Stay tuned.